हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल है जी सबके? आ, सब ठीक ठाक हैं, सब अच्छे हैं। आ, दिवाली का त्यौहार बिल्कुल आ, पास आ चुका है और आ, मेरी तरफ से आप सभी को उसकी शुभकामनाएं। आ, एक छोटा सा अनाउंसमेंट अनअकैडमी के बिहाफ पे, आ, हम लोगों ने अनअकैडमी पे आप लोगों के लिए स्टार्ट किया है इवैल्यूएटिव Test Series। ये जो इवैल्यूएटिव Test Series है, इसके अंदर आप जो क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे उसके आंसर शीट्स हम लोग आपको चेक करके देंगे। लेकिन ये जो बेनिफिट है, ये बेनिफिट सिर्फ पहले हंड्रेड स्टूडेंट्स के लिए ही अवेलेबल रहेगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आप जल्दी से जल्दी आ, इस Test Series में पार्टिसिपेट कीजिए। ये जो इवैल्यूएटिव Test Series है, ये जो इवैल्यूएटिव Test Series है, इस इवैल्यूएटिव Test Series को हम लोगों ने स्टार्ट किया है। कब स्टार्ट हुआ साहब ये इवैल्यूएटिव Test Series? हमारी ये इवैल्यूएटिव Test Series जो स्टार्ट हुई है, ये हमारी इवैल्यूएटिव Test Series स्टार्ट हुई है ट्वेंटियथ अक्टूबर को। तो आज आ, हमारे पास आ, ये पूरा शेड्यूल अवेलेबल है। ट्वेंटियथ अक्टूबर को अकाउंट्स का एग्जाम हो चुका है। Then twenty first October was law, then twenty second is costing, twenty third is taxation, और फिर ग्रुप टू के भी ये हमारे पास इवैल्यूएटिव Test Series है, जहाँ पे twenty fourth October will be advance accounts, twenty fifth will be auditing, twenty six will be I S M, last not the least twenty seventh will be F M and economics of finance. आपको इस इवैल्यूएटिव Test Series से बहुत बहुत अच्छा आइडिया मिल जाएगा कि आपकी प्रिपरेशन किस तरह से है। प्लस जो फैकल्टी मेंबर्स, मेरे जैसे फैकल्टी मेंबर्स जो इसको आंसर शीट्स को चेक करेंगे, हम लोग आपको अपने अच्छे से कमेंट्स भी दे देंगे, जिससे आप अपनी गलतियों को इम्प्रूव कर सकते हैं फॉर योर मेन एग्जामिनेशन, जो कि बस नवंबर में स्टार्ट होने वाले हैं। ये सारे के सारे जो Test Series के क्वेश्चन पेपर्स हैं, ये तीन घंटे के होंगे और दोपहर दो बजे का टाइम रखा गया है। दोपहर दो बजे का टाइम बहुत सोच समझ के रखा गया है, क्योंकि आपका जो मेन नवंबर में एग्जाम होगा वो दोपहर दो बजे से ही होगा। सौ नंबर का पेपर है, फुल सिलेबस हम लोग कवर अप करेंगे और आप इसके में इनरोल कर सकते हैं। एनरोलमेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई इसमें आपका पैसा खर्च नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है। बस आप ये कीजिएगा कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं आपको इसका लिंक दे रहा हूँ, आप उस लिंक को फॉलो करते हुए अपना एनरोलमेंट कीजिए और इस इवैल्यूएटिव Test Series में पार्टिसिपेट कीजिए और साथ-साथ में अपनी जो प्रिपरेशंस हैं वो देखिए कहाँ तक पहुंची हैं। आई डू अंडरस्टैंड कि अब हमारे पास टाइम बहुत कम बचा है, पर एक बहुत पॉजिटिव बात है कि अभी भी टाइम बचा है। अभी भी हम लोग अपने जो छोटे-छोटे कमियां हैं उनको हम लोग ब्रश आउट करके हम लोग बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं in our November examination. I wish you best of luck everybody for your upcoming examination and happy Diwali to all of you for your this festival season. Bye bye and enjoy yourself.